हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। गाइस देख सकते हो ये एक वायरल hacks है, हैक है जो कि आज हम अपनी इस वीडियो में दिखाएंगे आपको। देखते हैं ये वर्क करता है या नहीं। यानी आज हम बनाने जा रहे हैं पन्नी से समोसे। तो चलिए दिखाते हैं आपको ये hacks और इसमें कुछ हमारे ट्रिक एंड ट्रिक्स हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे और देखते हैं ये वायरल हैक काम करता है या नहीं, जैसे कि पिछली वीडियो में हमने आपको दिखाया था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले आज की पहली ट्रिक है वो है इस तरह के बैग को लेकर के। देखिए ये कपड़े के बैग होते हैं, ये बहुत यूज़फुल होते हैं। हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ही फेंक देते हैं, तो इसको फेंकना नहीं है। इस तरह से देखिए जो क्रॉकरी के सामान होते हैं, चाहे वो कांच के हों या फाइबर के हों, किसी चीज़ के भी हों, बहुत महंगे आते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव आते हैं। तो ये क्या है, ऐसे ही आप रखते रहते हो तो क्या है, बाउल्स वगैरह में निशान पड़ जाते हैं, स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। तो करना क्या है, इस तरह से बाउल एक ले लेना है। अगर आप बाउल लेते हो या प्लेट लेते हो, आप चाहो तो आप इस उससे मार्कर से या पेन से किसी चीज़ से भी निशान लगा सकते हो। निशान लगाने के बाद इस तरह से राउंड सर्कल शेप में काटना है, ये देख सकते हो। इसी का भी दूसरा भी हम बताएंगे, दिखाएंगे, तो आप देखते रहिएगा, फुल वीडियो वॉच करिएगा, जिससे कि आप लोगों को बहुत अच्छे से ट्रिक ट्रिक्स पता चले। तो गाइज़ ये कैंची काम नहीं कर रही थी, इसलिए दूसरी कैंची ले आए हैं। तो देखिए अब हमें अंदाज़ा हो गया है, तो हम इस तरह से कट कर लेंगे। आप चाहें पेन पेंसिल से किसी से भी मार्क कर लीजिएगा। ये देखिए जो ला जो इसके लास्ट में तरीका बताएंगे ना, उससे तो ये बिल्कुल वेस्ट भी नहीं होगा आपका ये कपड़ा। तो ये देखिए कपड़े के बना कपड़े का बना हुआ बैग होता है, बहुत यूज़फुल होता है। इस तरह से देखिए राउंड सर्कल कर लिया है। अब इसका करना क्या है, जिससे कि हमारे बाउल्स में या प्लेट में किसी में भी स्क्रैचेज ना पड़े, तो करना ये है, देख सकते हो इस तरह से बाउल रखनी है। उसके बाद में एक उसके ऊपर कटा हुआ पीस रख देना है, उसके बाद दूसरा रखना है, दूसरा पीस भी रख देना है, उसके ऊपर से फिर से बाउल सेट कर देना है। अब क्या होगा, आपस में बाउल्स हैं वो रगड़ नहीं खाएंगे, निशान नहीं पड़ेंगे, बिल्कुल भी स्क्रैच नहीं पड़ेगा। तो I hope आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी। चलिए देखिए इस तरह से अगर आप राउंड सर्कल शेप में काटते हैं, यानी राउंड शेप में कट करते हैं, तो उससे बहुत ज़्यादा कपड़ा बर्बाद होता है, तो उसको बर्बाद भी नहीं करना है। अगर आप काटना चाहते हो राउंड शेप में तो राउंड शेप में भी कट कर सकते हो, मगर एक और तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए, तो पहले इसका जो हत्था पकड़ने वाला है इसको कट करके अलग हटा देंगे, क्योंकि ये तो काम आ सकता है, आप करना चाहें इस्तेमाल कर सकते हो, मगर हम नहीं करेंगे। ये देख सकते हो इस तरह से कट कर लिया। अब ये एक चौकोर पीस मिल गया है, तो ये दो चौकोर पीस हैं, इनको हम अलग-अलग करके अलग-अलग कर देंगे चौकोर पीस। तो ये चौकोर पीस हो गया है, ये देख सकते हो आप। तो इसको भी बाउल में, ज़रूरी नहीं है कि आप गोल ही शेप लें, चौकोर शेप में भी ले सकते हैं। इससे भी आपका बाउल बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, स्क्रैचेज नहीं पड़ेंगे और इसमें तो आपका कपड़ा भी बर्बाद नहीं जाएगा। सबसे अच्छी बात है कि आप इसे और भी चीज़ों में यूज़ कर सकते हो। चलिए दिखाते हैं, अभी हम आपको दिखाते हैं कि आगे हमने नए बर्तन निकाले हैं जो कि आपको दिखाएंगे।
ये देखिए उसी का क्रॉकरी का सेट है। तो इसमें क्या है देख सकते हो, ये बबल्स वाली जो पॉलीथीन आती है, जो बढ़िया आप क्रॉकरी का सामान लीजिए तो उसमें ये बबल्स वाली पॉलीथीन ज़रूर रखी होती है, जिससे कि प्लेट वगैरह रगड़ ना खाएँ, टूटे नहीं। तो अगर आपके पास ये बबल्स वाली हो तो आप यही रख सकते हैं, अगर बबल्स वाली नहीं है तो इस तरह से देखिए चौकोर कटा हुआ पीस भी आप प्लेट के ऊपर रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, अच्छे से बना रहेगा और आपके जो बर्तन हैं वो ख़राब नहीं होंगे, स्क्रैचेज नहीं पड़ेंगे। तो आप इस तरह से इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। ये देख सकते हो उसमें चौकोर पीस ही रखे हुए हैं। आई होप आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। चलिए नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं, यानी बनाते हैं समोसे। तो ये देख सकते हो गाइस, इस तरह से पॉलीथीन जब रखते हो ना तो ये बहुत सारा मैसी होता है और बहुत सारी जगह खींचते हैं, मतलब बहुत सारी जगह घेर लेते हैं। तो इनका हम बनाएंगे समोसा, जो कि वीडियो में वायरल है, जैसा उन लोगों ने बताया था बस वैसे ही हम आपको बता रहे हैं। देखिए इस तरह से फोल्ड करने को बोला है, देखते हैं ये हैक काम करता है या नहीं। तो ये देख सकते हैं इस तरह से फोल्ड करेंगे, इस तरह से उन्होंने फोल्ड किया था, ये देखिए इस तरह से। आप क्या करेंगे, इसको सीधा करेंगे और जैसे समोसा होता है, मतलब पहले त्रिकोण आकार में फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ये देख सकते हो एक त्रिकोण बना लिया है। ये देखिए अब इसी को पलट कर हम दूसरा त्रिकोण बनाएंगे। ये ध्यान देखिए, जैसे हम कर रहे हैं वीडियो में दिखा रहे हैं, बस वैसे ही करना है आपको। आ, आपको बोलने से ज़्यादा देखने में समझना है। एक बात और गाइस, एक आप बना लोगे फिर दूसरा आपको देखते हैं कैसा बनता है। तो ये देखिए पहले हम त्रिभुज टाइप का बनाते जाएंगे, यानी ट्रायंगल शेप में इसको फोल्ड करते जाएंगे। तो ये देखिए लास्ट तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि लास्ट में क्या है। ये देख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से करते करते एक समोसे के जैसा आकार बन जाएगा या ट्रायंगल शेप बन जाएगा। ये देख सकते हो, ये देखिए अब लास्ट में जो ये बचा हुआ है इसको आपको जो आपने फोल्ड किया होगा ना वहाँ पर भाग ओपन होगा, बस उसके अंदर इसको इंसर्ट कर देना है, यानी उसके अंदर डाल देना है। ये देखिए ये जरा सा भाग खुला हुआ है, क्योंकि जब त्रिकोण बनाएंगे ना तो उसमें एक तरफ का भाग हर हालत में खुला रहेगा। ध्यान से देख लीजिएगा। अभी एक और बनाकर हम आपको दिखा देंगे जिससे कि आप अच्छे से समझ जाएं। तो पहले तो हम ही देख लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, ये देखिए इस तरह से खींचते हुए इसको अंदर कर देंगे। तो गाइस देखिए सच में बन गया है बिल्कुल समोसे की तरह। ये बहुत अच्छा हैक है, ये हमने वायरल वीडियो लिया था, ये हमारा वर्क किया है, ये काफ़ी अच्छा है। तो देख सकते हो सेकंड हम आपको बनाकर दिखाते हैं। तो पॉलीथीन फिर से हमने ले ली है, अब ध्यान से देखिएगा।
अगर आपको कोई ट्रिक नहीं समझ में आ रही तो प्लीज़ वीडियो को रोक रोक कर फिर से देख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अच्छे से समझिए, क्योंकि लाइफ जो होती है ना, क्योंकि शहर वगैरह में सब कहीं पर अब इस समय पर kitchen बहुत छोटे छोटे होते हैं, इस तरह से पॉलीथीन वगैरह अगर फैली पड़ी रहती है ना तो बहुत मैसी लगता है, बिल्कुल समझ में नहीं आता क्या करना है। तो kitchen को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए ये छोटी छोटी सी ट्रिक एंड ट्रिक्स बहुत ज़रूरी होती हैं। तो देखिए फिर से देखिए ट्रायंगल शेप कर लिया है। अब देखिए गाइस, जब हमने एक पहला बनाया था थोड़ा सा दिक्कत लगी थी बनाने में, मगर जब हम दूसरा बना रहे हैं तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से बन रहा है और बहुत ज़्यादा सफाई से बन रहा है। ये देख सकते हो, बस कुछ नहीं करना है, बस त्रिकोण आपको मोड़ना है। ये देख सकते हो इस तरह से, ये देखिए बस एक हाँ एक कोने पर हाथ रखना है, दूसरे कोने पर फोल्ड कर देना है। तो ये देख सकते हो, ये देखिए खींचते हुए थोड़ा सा टाइटली करना है जिससे कि छोटे छोटे से त्रिकोण बने। ये देख सकते हैं, ये देखिए गाइस पूरी तरह से कोशिश करी है आपको समझाने की। अगर इस चीज़ में समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करेंगे तो हम फिर से भी समझा देंगे, या फिर आप वीडियो रोक कर फिर बार बार देख लीजिएगा जिसे समझ में आ जाए। देखिए और सबसे बेस्ट बात यह है कि आप एक बार सीख लीजिए इस चीज़ को, फिर ये काम आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से और बहुत शौक़ से करेंगे। ये देख सकते हो इस तरह से आप अपने kitchen को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। देखिए ये देखिए अब इस साइड में जहाँ पर खुला हुआ है वहाँ पर इसके सिर को फोल्ड कर देंगे। ये देखिए तो चलिए दिखाते हैं आपको ढेर सारे बना करके। और देखिए इतनी सारी पॉलीथीन कितनी कम स्पेस में आ जाती हैं, ये देख सकते हो। तो ये देखिए गाइस हमने ढेर सारी पॉलीथीन बना ली है। देखिए पहले तो तीन देख लीजिए, अब ये देखिए तो इसी तरह से देखिए हमने क्या किया, ढेर सारी पॉलीथीन, ये देखिए जितनी पॉलीथीन हमारे पास थी पाँच छः पॉलीथीन थी, हमने सारी बना ली हैं। आप इस काम को बच्चों को भी दे सकते हो, बहुत अमेजिंग सी है। और देखिए डालने पर भी खुल नहीं रही हैं, बहुत अमेजिंग सी ट्रिक है। तो इस चीज़ ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। नेक्स्ट ट्रिक में डीआईवाई हम आपको बताएंगे एक। तो देखिए क्या होता है ना, इस समय पर मिट्टी आपके पैरों के नाखूनों में या हाथ के नाखूनों में फंस जाती है, या काम करते करते हाथ के नाखून थोड़ा सा ख़राब हो जाते हैं, दर्द होते हैं, तो उनके दर्द को दूर करने के लिए एक हम डीआईवाई बनाएंगे। तो ले लिया मस्टर्ड ऑयल, थोड़ा सा लेना है और हल्दी पाउडर डालना है। ये देख सकते हो इस तरह से जितना आपको यूज़ करना है बस उतना ही बना कर रखिए। अगर आप ज़्यादा बना के रखना चाहते हैं तब भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको लगाते समय इसको गर्म कर लेना है। तो ये देखिए थोड़ा सा हल्का सा गर्म करेंगे, गुनगुना करेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हल्दी हमारी एंटीबायोटिक होती है, सारे रोग समझ लीजिए कीट बैक्टीरिया कीटाणुओं को ख़त्म करने की क्षमता होती है इसमें। देखिए हल्का सा ठंडा हो जाए, देखिए बहुत ठंडा नहीं करना है, हल्का सा ठंडा करना है। उसके बाद में आपको जहाँ नेल दर्द हो रहे हों, चाहे वो पैर के हों चाहे हाथ के हों, उन पर इस तरह से आपको रख देना है। ये देखिए इस तरह से ये देखिए, और दो से तीन घंटे के लिए आप छोड़ दीजिए, ये समझ लीजिए। और दो से तीन घंटे का नहीं होता है तो एक घंटे तो हर हालत में छोड़ दीजिए, जिससे कि ये अच्छे से बैक्टीरिया ख़त्म कर सके आपके हाथों का, पैरों का, और दर्द कम हो सके। तो ये देखिए, इस तरह से छोड़ देना है। अब यही चीज़ आपको अगर आपके जैसे हाथ की कलाई दर्द होने लगती है या आपके घुटने दर्द होते हैं या कोहनी दर्द होती है हाथ की, तो उसमें भी आप ये ट्रिक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके लिए करना क्या है आप देख लीजिएगा। चलिए आगे वीडियो में दिखाते हैं कि आपको हाथ के लिए क्या करना है। तो देखिए गरम गरम ही ले लेना है और अब करना क्या है, देखिए जैसे कि हमारे हाथ में दर्द हो रहा है तो इस तरह से करके हम लेप लगाएंगे, मतलब इसको लगा देंगे अच्छे से। गरम गरम ही लगाना है और अच्छे से मसाज कर देनी है, हल्दी और तेल की, मस्टर्ड ऑयल की, इस तरह से मसाज करनी है। सर गोल गोल राउंड राउंड सर्कल में में करना है, इसको गोल गोल घुमा के कर, करना है सारा। उसके बाद में क्या करना है, एक देखिए अभी हमारे पास इस समय पर हम आपको सिर्फ दिखा रहे हैं, अगर आपके पास गर्म वाली पट्टी होती है ना तो वो आप लपेट सकते हो, बांध सकते हो। अगर गर्म पट्टी नहीं होती है तो कोई भी मफलर है या फिर कोई भी कपड़ा है, आप उसे इस तरह से बांध कर रात भर के लिए छोड़ दीजिए, यानी ओवरनाइट के लिए छोड़ दीजिए, तो आपका हाथ का दर्द एकदम गायब हो जाएगा। दो से तीन इस्तेमाल में पूरा का पूरा दर्द गायब हो जाएगा, चाहे वो घुटनों का दर्द हो, चाहे हाथ का दर्द हो, चाहे कोहनी का दर्द हो। आप देख सकते हो इस तरह से। तो I hope आपको ये भी ट्रिक बहुत अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट ट्रिक में दिखा बताते हैं आपको कि क्या है, मिर्च खाना काफ़ी लोगों को पसंद होता है, हरी मिर्च खाना, मगर क्या होता है ज़्यादा तीखा होने के कारण वो लोग खा नहीं पाते हैं। तो करना क्या है आप देख सकते हो, ज़्यादा तीखा होता है तो जलन होने लगती है, सीने में जलन होती है, गले में जलन होती है। तो करना क्या है, इस तरह से दोनों हथेलियों के बीच में मिर्च को रख कर रब कर देना है, इस तरह से देखिए, इस तरह से ये देख सकते हैं। इससे क्या होगा कि इसके जो अंदर के बीज हैं वो लूज़ हो जाएंगे। देखिए आप नाइफ से हम कट कर रहे हैं, चाकू से, तो इस तरह से करते हुए देखिए हमने बीज को निकाल देना है। ये देखिए अब क्या है, इसके सारे के सारे बीज निकल जाएंगे, यानी सारे के सारे सीड्स निकल जाएंगे। अब आप मिर्च को अगर खाने के रूप में इस्तेमाल करते हो तो आपके सीनों में, सीने में जलन नहीं होगा, आपके गले में जलन नहीं होगी, बहुत अच्छे से, और आप हरी मिर्च भी इंजॉय कर पाएंगे। तो I hope आपको ये ट्रिक भी समझ में आई होगी। और देख सकते हो पूरी की पूरी मिर्च खाली हो गई है, ये देख सकते हैं। और ये बिल्कुल जलन नहीं करेगी क्योंकि हरी मिर्च के बीज बहुत ज़्यादा तीखे होते हैं, जिसकी वजह से मिर्च तीखी हो जाती है। तो I hope देखिए एक मिर्च में कितनी सारे बीज निकले हैं। तो I hope आपको ये ट्रिक भी बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि हमारी ट्रिक कैसी लगती है आपको। तो क्योंकि बहुत सारी मेहनत करने के बाद आप लोगों के लिए ये ट्रिक लाते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब।